वेलकम एक दोस्तों मैं फिर से बहुत दिनों बाद काफी लंबे समय बाद ये वीडियो आ रहा है और इस वीडियो को मैं लेकर रहा हूँ चुकि कल पतना के मरीन ड्राइब फेजटू का इन्नोग्रेशन होने वाला है और उसी अस्पोर्ट में मैं आए गया हूँ रात में अभी रात के सारे 9 बज रहे है तो क्या कुछ अभी तक त्यारिया हो गई है कल के इन्नोग्रेशन के लिए उसी को दिखाने वाला है इस वीडियो में तो वीडियो पर बने रही है आप देख रहे है पतना का गौरब और मैं हूँ गौरब तो चले वीडियो को स्टार्ट क अभी से ही कुछ गारियां इधर से जाने का प्रयास कर रही है लेकिन वहां पर गार्ड खरे हैं और वह मुना कर रहे हैं से में बात अब से मैं पूछूंगा सेप्टी के लिए तो सारा चीज बेरिकेटिंग सारा कुछ होता है लेकिन सबसे ज्यादा यहां पे मुद्दे पर चाली बात है यहां पर जाएंगे जो कि आप 40-50 से उपर स्पीड में जाएंगे तो सेंसर आपका गारी का स्पीड कर लेगा उसके आपका चलान जो है आपके घर पर पर पाउच जाएगा ऐसा हो सकता है अब यह आप जो देख रहे हैं मेरे पीछे में चालूंगा नही अब पूरा काम उसमें कंप्लेट नहीं हुआ है इनोग्रेशन जो कल होना है वह सिर्फ दचिन साइड वाले यानि जो गंगा किनारे घाट है उसी रोका मतलब उसी लाइन का यहां पर उद्गाटन होने वाला है और इसी लाइन में दोनों गारिया जाएंगी एकि इसी ला है कि जब इसका इनोग्रेशन हो तो आप लिमिट गाड़ी नहीं चला है यह आपके लिए खत्रा हो सकता है और पिर कैमरा और सेंसर आपके घर तक चलान भी पहुचा सकते हैं आप देखिए इसका मैं फर्स्ट राइड आपको देने वाला हूँ मैं भाईया के साथ ही उनके ही पिकव वैन पे बैठ गया हूँ और आपको राइड दे रहा हूँ आपको राइड करते समय किस प्रकार की अनुभूती होगी इसे मरीन ड्राइब फेज टू पर देखिए तो पुड़ा का पुड़ा ड्राइड कलर में तिरंगे कि कलर में इस मरीन ड्राइब फेज टू को सजा दिया गया है अभी पर्मिशन नहीं है अंदर बायक इंट्री करने का इसलिए मैंने बायक को वहाँ पार्क कर दिया था और यह जो गारी जा रही है अभी जो आपने आप फिल कर सकते है जब इस इनुग्रेशन हो जाएगा तो आप इसे फिल कर सकते है चुकि कितना बहतिनी से सजाएगा है ट्राइक कलर में और सामने देख लेजी यहां से आगे जो है मरीन ड्राइब डाउन हो रहा है तो जब इस पर आप राइड करेंगे बिदाउट मैंचीत है और इसे लोग देखने के लिए काफी जोडोर से बिहार से या फिर आधर श्टेट से भी जब पटना घूमने आते है उप जब घूमने आते हैं यहां पे उसमरीन ड्राइब से मैं आपको इस वीडियो को दिखा रहा हूं और कल जैसा कि मैंने आपको वीडियो म जाम से जूचते थे यानि अस्वोक राज में ट्रेवल करने में जो भी गानी मैदान आते थे या फिर पीम से चाते थे या फिर गाय घाट से होते हुए महंदरू जिदर भी जाना होता था उनके लिए रास्ता जो है सुगम हो गया मरीन ड्राइब का जब उद गाटन हो जाता था इस रूट में लेकिन जब इसका इन्लोग्रेशन कल हो जाएगा तो काफी रास्ता आसान हो जाएगा जो भी गाय घाट तक जाना चाहते हैं उनके लिए मात्र 15 से 20 मिनट का समय लएगा अगर नॉर्मल स्पीड में जाएंगे तो आपको 10 मिनट या 5 मिनट में भी डिस्टेंस लगवख सारे 6 से 7 किलोमेटर था और अब जो बीमचे गानी मेंदान से गाय घाट तक का डिस्टेंस यानि यह जो फेज 2 का मडिन ड्राइब चलू होने वला है जिसका डिस्टेंस लगवख 10 से 11 किलोमेटर का पड़ेगा और टोटल मडिन ड्राइब की वो सारे 20 किलो मेटर का है यानी 22.5 किलो मेटर का डिस्टेंस परता है इस मडीन ड्रैप का तो फर्स्ट बेज में में दिखगा से लेकर के गाहनी मैदान आए यहां पे कुछ भाई लोग हैं उनसे बात करते हैं कि आखिर यह मरीन ड्राइब का लुद्गाटन हो जाएगा जिसका बेसमरी से सब का इंतजार था सबको तो कैसा फिल करेंगे आप बहुत अच्छा सबसे बड़ी बात यह होगी कि हमें जो काफी लंबा रास्ता तै कर करना पड़ता था इतना जाम हुआ करता था वहां पर अभी भी है लेकिन वहां पर भी काम चल रहा है तो वह थोड़ा आसान हो लेकिन मरीन ड्राइब जो काफी बहुत आसान कर देगा कमिनिकेशन यह जगह का नाम भुर्डों सीटी को अधरवाले को लोग अगर पी एंसी हैं काम चल रहा है अगर वह चल रहा है तो फिर मेरे लिए भी आसान होगा आपने को हाइको जाना हो या फुलवारी शरीवियर सरकारी बस चाहिए और नाम चाहूंगा की मरीन ड्राइब बनता है मतलब नय नया बनता है जिसे उधर भी बना था तो लोग काफी रफ जब पूरी तरीके से रोट चालू होगा तो वह जब तक हटेगा नहीं यह जो तरीके से इन्होंने बनाया बढ़िया वह अगर वहां पूरी स्टॉल रहेगा तो प्रॉब्लम्स रहेगी कमनी के जिए वहां तो बहुत ट्रैफिक होता है साम के समय में चलने का जगह होती है सबसे पहले उनको क्लियरेंस करना बहुत जरूरी है ताकि आपने लोगों की सुविधा के लिए बनाया है अगर आपने एक सुविधा दिया लोगों को तो एकदम क्लीन वे में चाहिए उसको मतला होना चाहिए मैं साम में कभी-कभी जातो जाहां पर फूड़ स्टॉल लगाया हो वहां पर जाद ट्रैफिक होता है गाडिया होती है तो यह प्रोग्रम प्रेस करते हैं अब उसको सॉलूशन होना चाहिए उसका क्योंकि वहां पर फैमिली जाती है तो आप उसको यहां पर पूछना चाहूंगा जिससे इतना बोल है तब वहां पर बहुत सारा स्पेस है उस साइड में मिट्टी अगर बरके उसको पुखता करके उनको इस पेस दे दिया जाए अगर हो सके तो सरकार उससे पैसे मतलब उसका जो भाड़े के तौर लेकिन वो जगह पर से थोड़ा सा मूव कराया जाओ बाकि इधर जो बन इसका अपने वे में क्या करा है हम भी यंग है तो हम लोग उनसे क्या अनरोध कर सकते हैं वीडियो के मादिया उनसे अनरोध यह है कि आपकी जिन्दगी है आपके हाथों में अगर आप से ड्राइब करेंगे तो आपको आपको खुद फायदा होगा यहां पे सबसे बड़ है खुद तो चलते हैं पूरी सेफटी के साथ होना चाहिए ना कि आप ऐसा कुछ ऐसा लागा स्पीड लिमिट होनी चीए कि अगर कोई बाइकर यहां से स्पीड में जा रहा है तो आगे वहां ट्रैफिक होना चीए और उसको पकड़े कि आपने स्पीड लिमिट क्रॉस कि पटना की खुबसूरती में चार चांद है यह जो रोड है ना इस पटना को एक मतलब नया अनुखा रूप दे दिया जो कनेक्ट है जेपी सेथू उसके बाद आपको मतलब क्या हो सकते हैं आपके गांदी सेथू से भी कनेक्टिविटी हो गया सीधा पच्मी पटना को अतुआडा जो मेन है PMCH जहां पर लोगों 裏 बिहार से लोग आते हैं उनके लिए ज्याम का सामना करना बह। जाधा मुच्किल था ढूब है। उसको ने बहुत आज करte तो यह जो बन गया है यह बहुत आसान करेंगा, इमर्जिंसी केसे से में, यह उजो उजने गाओ, यह लजु हुगा है और जो देर बहुआ है, बहुत इसे को सामना करते घरवन, इसको देखकर और है रहलों भागा रहे वह कि भी बाहर यहां पर सामने आके यहां पर आके बैठता हूं आधे गंटे गंगा की हावा ठंडी हवाएं मिलती है आराम से रिलेक्स करता हूं गंगा खा किनारा नीचे से मागंगा अभिडल बह रही है और उसके उपर से मडीन ड्राप काफी खुब सुरत यह नजारा होने वाला है बस एक दिन का इंतजार है तो कितना खुश है आप इसमें काम ही कर रहे हैं इनके लिए तो एक कमेंट बनता है कि आखीर देखिए किस प्रकार हम आपके लिए रात पर अपने घर फैमिली को छोड़ करके यहां पर आके हम लोगों को यह सवगात देते हैं और यही वह जगह है जहां से उधगातन किया जाएगा कल के डेट में अगर मुझे टाइम मिला कल के डेट में तो मैं आप्टर इन्मोग्रेशन भी आपको वीडियो दिखाने की कोशिस करूँगा बहुत दिनों बाद भी यह वीडियो आया है उसके लिए सौरी आपको दिल से और इसी तरह से प्यार और सपोर्ट बना के रखिए ताकि आपका भाई आपका अपना पटना का गौरब आप तक वीडियो पहुचाता रहे तो फिर मिलते हैं अगले किसी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बन्ने मातरम जय बिहार